Hello students, myself AP sir, welcome to the new lecture of parallel line and transversal. आज के लेक्चर में हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे पैरेलल लाइन एंड ट्रांसवर्सल से रिलेटेड। चलिए, तो पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ रहा है, आपको ध्यान देना है पहला क्वेश्चन। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन में क्या दिया और क्या पूछा है, चलो देखते हैं। In the adjoining figure line A is parallel to line B. इस डायग्राम में ध्यान से देखिए बच्चों, line A and line B are parallel line. Line L is a transversal. Okay, यहां पे 100 डिग्री, 105 डिग्री दिया हुआ है बच्चों। कितना दिया है? 105 डिग्री। X, Y and Z, मैं रिपीट कर रहा हूं, X, Y and Z उनका वैल्यू पूछा है। ओके, उनका वैल्यू पूछा है बच्चों। क्या पूछा है? उनका वैल्यू पूछा है। तो चलिए बच्चों, X, Y, Z इनका वैल्यू कैसे आएगा स्क्रीन के ऊपर देखते हैं। रेडी, चलो यहां पे बच्चों अगर हम देखेंगे 105 को एंड x को देखेंगे, they are in a F shape, they are in a F shape, they are in F shape का मतलब होता है करस्पॉन्डिंग एंगल। एफ शेप का मतलब क्या होता है बच्चों? करस्पॉन्डिंग एंगल। तो x का ऑटोमेटिकली 105 हो जाएगा क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल्स का मेजर इक्वल होता है। ओके, नाउ x को देखिए और y को देखिए, they are vertically opposite angle, so automatically y का आंसर भी हो जाएगा 105। वर्टिकल अपोजिट एंगल्स आपस में एक दूसरे के साथ कॉन्ग्रेंट होते हैं, उनका मेजर्स इक्वल होता है बच्चों। Okay, now 105 and z, 105 and z को अगर आप देखेंगे, they are in a linear pair, they are in a linear pair, मतलब इन दोनों का टोटल जो है वो 180 है, जिसमें से 105 इसका है, सो ऑटोमेटिकली इसका 75 डिग्री होगा बच्चों। ओके, तो इस तरीके से हमने x, y and z को ढूंढ लिया। एक और बार देख लेते हैं हमने x, y, z को कैसे ढूंढा। 105 and x, they are in F shape, they are the corresponding angles, तो इसका 105 तो x भी 105 होगा। X and y they are vertically opposite angle, तो ऑटोमेटिकली जब x का 105 है तो y का भी 105 होगा। Okay, now 105 and z both are in a linear pair, 105 इसका है तो लीनियर पेयर मतलब 180 से माइनस करके z का 75 डिग्री आ जाएगा। और इस तरीके से तीनों हमने x, y, z तीनों को फाइंड कर लिया। चलो अब इसे लिख के देखेंगे किस तरीके से हमें इसे फाइंड करके दिखाना है। तो सोल्यूशन, सबसे पहले line A is parallel to line B, line L is a transversal.
Okay, next, so angle X is equals to 105 degree. Reason is very simple, corresponding angles. क्या रीजन है बच्चों? Corresponding angles. Okay, now X and Y both are equal और दोनों का 105 है। रीजन वेरी सिंपल है, vertically opposite angles, vertically opposite angles. Okay, so बच्चों यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमें x भी मिल चुका है और y भी मिल चुका है। अब z को ढूंढने का वक्त आ चुका है। Z जब यहां पर लीनियर पेयर फॉर्म में दिख रहा है तो हम यहां पर z के लिए लीनियर पेयर का स्टेप बनाएंगे। Angle z plus 105 is equals to 180 degree. Reason बड़ा सिंपल है इसका, linear pair, linear pair. Okay, so z plus 105 is 180 degree, therefore angle z is equals to 180 minus 105, so angle z is equals to 75 degree. और यहां पर हमें z मिल जाता है, am I right? चलो तो ये क्वेश्चन यहां पर सॉल्व हो गया बच्चों, क्लियर। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। द नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। Okay, in this question what they have given and what they have asked, चलो देखते हैं। In the adjoining figure line P parallel line L parallel line Q, यहां पर तीन लाइन है जो आपस में पैरेलल है बच्चों, एक तो P, L and Q, all these three lines are parallel to each other. Okay, यहां पर 40 डिग्री दिया है और यहां पर 30 डिग्री दिया है और उन्होंने कहा है इस एंगल x का डिग्री क्या है वो फाइंड करके बताओ। ओके, इस एंगल x का डिग्री कितना है फाइंड करके बताओ। अगर हम ध्यान से एंगल x को देखते हैं बच्चों, अगर हम ध्यान से एंगल x को देखते हैं तो एंगल x यहां पर दो एंगल से बनता है, एम आई राइट? दो छोटे-छोटे एंगल्स को ऐड करने के बाद बड़ा एंगल x बनता है, एम आई राइट? तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। इस बड़े एंगल x को ढूंढने के लिए हम क्या करेंगे बच्चों, दो छोटे-छोटे एंगल को फाइंड करेंगे। मतलब यहां पर इस एंगल को और इस एंगल को फाइंड करेंगे बच्चों, और फिर उन दो छोटे-छोटे एंगल को ऐड करके हम बड़ा एंगल x कितना डिग्री है वो शो कर देंगे। ठीक है, अब ध्यान से देखिए बच्चों यहां पर, ओके, ये छोटा एंगल और ये छोटा एंगल कितना होना चाहिए, ध्यान से देखेंगे तो ही समझ में आएगा बच्चों। ओके, मैं आपको कुछ यहां पर शेप बना के दिखा रहा हूं, ध्यान से देखिए, बताइए मैंने कौन सा शेप शो किया यहां पर, ध्यान से फिर से देखिए आपको कौन सा शेप मैंने यहां पर शो किया, जेड। बहुत सही सोचा आपने, बहुत ज्यादा सही सोचा आपने, जेड शेप। अब जेड शेप में ये एंगल 40 डिग्री है, तो बताइए ये छोटा एंगल कितना डिग्री होगा बच्चों, 40 डिग्री होगा, एम आई राइट ना? फिर से मैं आपको एक और शेप दिखाऊंगा, देख के सोच के बताना कि वो कौन सा शेप होगा। मैंने यहां पर कोई शेप बना के दिखाया आपको, फिर से दिखाऊंगा, ध्यान से देखिए आप कौन सा शेप है, ये जेड शेप है। तो जेड शेप में ये 30 डिग्री आता है और ये छोटा एंगल आता है। ये 30 डिग्री है तो ये छोटा एंगल कितना हो गया, 30 डिग्री। अब सोच के बताइए बड़ा एंगल x कितना होगा। कमान कमान बच्चों सोचिए, एक मिला 40 दूसरा मिला 30, तो दोनों को ऐड करके बड़ा एंगल कितना होगा, 70। मतलब x का डिग्री कितना मिला, 70 डिग्री। समझ में आया क्वेश्चन? चलो इसे लिख के देखेंगे। रेडी? तो सोल्यूशन यहां पर हम लिखने जा रहे हैं, सब लोग देखेंगे। Solution, first point, okay, line P is parallel to line L, clear? So यहां पर हम इस 40 डिग्री के लिए, 40 डिग्री के लिए यहां पर हम नाम देंगे बच्चों, ओके, हम यहां पर नाम देंगे, जैसे हमने प्रीवियस कई क्वेश्चंस में भी नाम दिया है। इस छोटे से एंगल को हम ए बोलेंगे, इस छोटे से एंगल को बी बोलेंगे, और जो बड़ा एंगल है यहां पर उसे एक्स ऑलरेडी बोला गया है, उसे ऑलरेडी एक्स पहले से बोला गया है। Okay, so line P is parallel to line L, so angle A जो छोटा है उसका 40 डिग्री होगा। रीजन ऑल्टरनेट एंगल्स, रीजन क्या है बच्चों, ऑल्टरनेट एंगल्स। ओके, चलो ए तो मिल गया, अब बी को ढूंढेंगे। ओके, बी को ढूंढने के लिए देखो मैं क्या लिख रहा हूं, line L is parallel to line Q, okay, so angle B will be 30 degree. Reason है ऑल्टरनेट एंगल, रीजन है ऑल्टरनेट एंगल्स। चलो तो ये ए मुझे मिल गया 40 और ये बी मिल गया मुझे 30। सोचो एक्स, सोचो एक्स कितना होगा, बहुत सही सोचा आपने, 70 डिग्री। अब इसे लिख के दिखाएंगे बच्चों। Okay, so step number 5, angle X मुझे मिलेगा एंगल ए और एंगल बी को ऐड करके, मतलब 40 plus 30 that is equals to 70 degree. So angle X is nothing but 70 degree.
तो हमारा जो फाइंड था यहां पर कि find the value of x, वो हमने फाइंड कर दिया। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा बच्चों कि इस क्वेश्चन को हमने किस तरीके से सॉल्व किया है, एम आई राइट? चलो बच्चों अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मैंने आप लोगों के लिए स्पेशल बनाया है। ओके, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, सिंपल है लेकिन बहुत मजेदार है। ठीक है बच्चों, line L is parallel to line M, यहां पर L और M parallel है। Line P is a transversal दे दिया है, ओके, और इस R का 20 डिग्री दिया है। कितना दिया है R का? 20 डिग्री दिया है। ओके, सो बच्चों हमें क्या करना है, A is to B find करना है। A is to B का मतलब होता है A upon B को पहले ढूंढो, मतलब A and B का रेशियो पूछा है, A and B का रेशियो पूछा है बच्चों। ओके, अब A और B का रेशियो कैसे मिलेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा सोचिए। A and B का रेशियो पूछा है तो उसके लिए बच्चों हमारे पास A and B का वैल्यू होना चाहिए। अगर हमारे पास A and B का वैल्यू है तो हम A and B का रेशियो ढूंढ सकते हैं, एम आई राइट? तो A is to B के लिए, A is to B के लिए मुझे A and B का वैल्यू ढूंढना पड़ेगा बच्चों। तो चलो देखते हैं A और B का वैल्यू कैसे आएगा। वैल्यू आने के बाद हम उसका रेशियो बना सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो चलो A, सबसे पहले A की बात करेंगे तो यहां पर हमें वर्टिकल अपोजिट एंगल दिख रहा है। कौन कौन वर्टिकल अपोजिट एंगल दिख रहा है? Angle A and angle R। तो एंगल R 20 है तो A कितना बन गया बच्चों? 20। तो यहां पर A का वैल्यू बहुत आसानी से हमने ढूंढ लिया वर्टिकल अपोजिट एंगल की मदद लेके, और A का मिल चुका है मुझे 20 degree. Now A and B दोनों कौन से शेप में, दोनों कौन से शेप में, F या Z या C, पहचानिए और बताइए कौन से शेप में। They are in a C shape, मतलब they are interior angles, मतलब A and B का टोटल कितना होगा 180 डिग्री, जिसमें से A 20 है तो B कितना होगा 160। तो B का वैल्यू भी हमें मिल चुका है, फिर हम उसका रेशियो बनाएंगे। तो चलिए बच्चों एक काम करते हैं, जो अभी हमने ओरली बोला उसे लिख के देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले line L is parallel to line M, line P is the transversal, line P is the transversal, यह हमने मेंशन कर दिया। Now angle A is equals to angle R, दोनों का 20 डिग्री है, रीजन है vertically opposite angle, vertically opposite angles. Okay, so A मुझे मिल चुका है 20 डिग्री। क्लियर? अब बच्चों मैं B को फाइंड करने जा रहा हूं। किसको फाइंड करने जा रहा हूं? B को। A and B both are interior angle, they are supplementary. Okay, so angle A plus angle B will be 180 degree. Reason is very simple, interior angles. Okay, A 20 है, B मुझे मालूम नहीं है, equals to 180. Angle B equals to 180 minus 20, angle B equals to 160 degree. चलो B भी आ गया है। अब बच्चों हम ढूंढेंगे A upon B। क्या ढूंढेंगे हम? A upon B, जिसमें A का 20 आ जाएगा और B का 160 आ जाएगा। नाउ कैंसलेशन करेंगे बच्चों हम, कैंसलेशन। ओके, कैंसलेशन करेंगे तो यहां पर 0 और 0 कैंसिल हो जाएगा। 2 के टेबल में 1 जा, 2 के टेबल में 8 जा, सो हमें मिला 1 upon eight. So A is to B is nothing but 1 is to eight. तो ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो उन्होंने पूछा था A is to B कितना है, तो A is to B 1 is to eight है। और इस तरीके से ये क्वेश्चन में हमने A is to B का वैल्यू फाइंड कर दिया बच्चों। कैसे फाइंड किया तो एक और बार देख लेते हैं। आर ट्वेंटी है तो वर्टिकल अपोजिट एंगल की मदद से A twenty आ गया। A and B interior angle है तो हमने B का वैल्यू ढूंढ लिया। A and B के वैल्यूज को हमने अपॉन में रखा तो हमें रेशियो मिल गया और ये क्वेश्चन यहां पर हो जाता है सॉल्व। ठीक है, सो बच्चों आज के लेक्चर में जितने भी हमने क्वेश्चंस किए हैं मेरे ख्याल से वो क्वेश्चंस आप सबको समझ में आ गए होंगे। एम आई राइट? सो आज का लेक्चर हम यहीं पे एंड करेंगे। आई होप सो कि आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा, आज के सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you very much. घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, पढ़ाई कीजिए और दुआओं में हमें याद रखिए। Thank you very much students.